तो दोस्तों मेरा ना मैं इशान और एक बार फिर से आप सबीका स्वागत है हमारे चैनल इशान टेक वर्ड पर दोस्तों इस वीडियो में आज आज आप से बात करना वालों सैमसंग की एक नए धमाकेदार फोन के बारे में जो के सैमसंग गेलेक्जी अब दोस्तों क्या होंगे इसके फीचर इसके पूरे स्पेसिफिकेशन प्राइज लांच डेट मतलब इस सब चीजों के बारे मैं आप से बात करूंगा और लास्ट में मैं आपका ओनेस रव्यू भी दूंगा वेदर इस फोन वर्थ फो यूट बाई और नॉट तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखिए और दोस्तों अगर आपने हमारे चलो को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उस रेट बटन दबा कि हमारे चलो कर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी में उसके बाज़ों जापको बैल का आइकन अपियर होग थर्टी तो और फिफ्टी था फिफ्टी अगर अपने मेरा हैंड जॉन रिव्यू नहीं देखा है तो यहां पर आपको लिंक आ रहा होगा उपर पर क्लिक करके जो आप महरें सामसंग गैलेक्जी ए 50 का हैंड जॉन रिव्यू देख सकते हैं तो दोस्तों इसी के साब से इ 7-inch का full HD plus display देखने के लिए मिल जाता है जिसमें super emulate infinity display आपको मिलेगा मतलब यह तरगी का notch display रहेगा जो आपको मालू में water drop notch रहता है वो display रहेगा अब दूस्तों display के बारे में जहां तक मैं आप से बात करूंगा इसका brightness और इसका sharpness जो रहता है तो मेरे हैसाब से मेरे ए 850 का भी आपने नहीं देखा तो आप देख लीजिए उसका भी डिस्प्ले बहुत अच्छा था बहुत शाप डिस्प्ले था एक्दम crystal clear डिस्प्ले और साथ ही उसके saturations भी जो एक्दम perfect थे तो इसके साब सो दोस्तों उम्मीद ही है expectations यह है इस phone का display मतलब Galaxy A70 का display बहुत अ हो सकता है आगे बात करूंगा दोस्तों की camera department में तो इसमें आपको रेर में triple camera देखने के लिए मिल जाता है बिल्कुल Samsung Galaxy A50 की तरह जिसमें आपको first camera मिलता है 32 megapixel का दूसरा है 8 megapixel का और तीसरा camera है 5 megapixel का इसी के साथ में आपको front camera मिल जाता है 32 megapixel का और दोस्तों same Galaxy A50 की तर इस phone में भी आपको in display fingerprint sensor देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों जहां तक बात है इस phone की performance की तो पर तक यह नहीं पता लग पाया है कि इस phone में प्रोसेसर कौन सा होगा snapdragon का होगा या exynos का होगा लेकिन जहां तक इस phone के specifications को देख के अंदज अलगा जा रहा है तो हो सकता ह है कि भली snapdragon का हो यह exynos का हो लेकिन इसमें आपको latest processor या latest series का processor ही देखने के लिए मिलेगा memory के बारे में दोस्तों जहां तक में आपसे बात करूंगा तो इसे बताये जा रहा है कि यह phone आपको 2 variant में मिल जाएगा 6GB RAM और 8GB RAM जिसका internal storage रहेगा 128GB और इसको आप expand कर सकते है 5 12GB तक जहां तक बात है दोस्तों battery performance के बारे में तो इसमें आपको 4500 mAh की battery मिल जाएगी जिसमें आपको 25 watts की turbo charging भी देखने के लिए मिल सकती है मतलब एक अंदाजा लगाए जाए कि 60 minutes में आपका यह phone 55-60% तक charge हो जाएगा दोस्तों यह तो होगा इस phone के कुछ key specifications price के बारे है ऐसे smart phones को टक कर देने के लिए क्योंकि यह smart phones ऐसे हैं जो mid range में निकलते हैं बहुत अच्छा specifications देते हैं अपने phone में तो ऐसा पता जा रहा है कि Samsung Galaxy A70 company release कर रही है यह इनी phones को टक कर देने के लिए है तो आप अधनाजा लगा सकते हैं कि यह phone mid range में launch हो सकता है दोस्तों मैं बात करूँगा इसके launch date की तो Samsung का एक event हो रहा है जो कि April 10 को जहां पर आपको यह phone देखने के लिए मिल जाएगा और साथे में आपको price भी पता लग जाएगा और आपको processor भी पता लग जाएगा तो बात करूँगा अगर मैं अपने खुद के honest review के तो obviously आप तक की जो specifications इस phone उनकी बार में पता लगे तो मेरे हिसाब से बहुत अच्छे specifications है और जहां तक यह बताया जारा है कि यह phone Chinese smartphone को टक्कर दे रहे हैं निकाला जा रहा है मतलब mid-range का phone हो सकता है तो obviously अगर यह 30-30 plus cross करता है तो मेरे हिसाब सो obviously यह phone इतना वर्थ नहीं है क्योंकि अगर Chinese smartphone को टक 6GB और 8GB RAM का variant भी मिल जाता इस phone में और obviously जब 6GB और 8GB RAM का variant है तो processor भी आप अच्छा ही expect कर सकते है जैसे के exonus के आप 900 का processor expect कर सकते है और snapdragon का आप minimum 700 series का processor expect कर सकते है तो दोस्तों यह हुआ मेरे एक छोटा से review इस नए phone के बारे में आपको कैसा लगा है ज़रूर बताइए comments column में please comments column is already open for you और दोसों सबसे पहले बात में आपको सबसे पहले जो ना वह थांक्यू बोलना चाहाँ को कि हमारे चैनल ने जो ना वह 8000 subscribers complete कर लिए अपने चैनल और obviously हम target कर रहे हैं इंशाला 10,000 subscribers का तो अगर आपने अपर तक हमाने चैनल को share नहीं क्या है तो जितना इस वीडियो को भी सब जगा पर share कीजिए ताकि जल से जो ना हमारे चैनल इंशाला 10,000 subscribers को complete कर ले तो चलिए तो फिर मैं आपसे मिलता हूं अपने अगले वीडियो में